बिहार की सियासत में हम महागटबंधन का दोर हैं गटबंधन हो रहे हैं दोनों तरफ एक तरफ जहां महागटबंधन का निर्मान कर रहे थे जसी भी आदो वहाई दूसरी तरफ नितीज कुवार सेफ हैं क्योंकि वो NDA में हैं मगर क्या NDA सेफ है? NDA खुद ऐसी नाव हो गई है जो कभी भी डूब सकती है और इस नाव से कुदने वाले चू है तो कम से कम यही कह रहे हैं अब बात करते हैं महागटबंधन की इस महागटबंधन में 5 प्रकार के 5 मेवे हैं मगर इस 5 मेवों के बहुजूद इस महागटबंदन का जाय का अभी तक बिहार की जनता को नसीग नहीं हुआ है ना कोई समिकर्ण शामने है, ना कोई सियासत 2014 तारिक के अल्टिमेटम दिया हुआ है, 14 गटबंदन के अलग-अलग दल है समझ नहीं यहां रहा है कि इस गटबंधन में कौन रहेगा और कौन जाएगा कौन छोटा भाई है कौन बड़ा भाई है राजद लगतार महा गटबंधन में खुद को बड़ा भाई साबित करने में लगी हुई है और कॉंग्रेस जो कि तीन राजों में जीत चुकी है और जीत के उत्साह में कहीं ने कॉंग्रेस ने खुद को बड़ा भाई मान लिया है अब मान लेने से क्या होता है? मान लेने पे कोई थोड़ी पढ़ान मंत्री हो जाएगा मगर सच्चाई यह है कि बिहार की सियासत में अब भाहुबल्यों की भी इंटरी होने लगी है और सबसे बड़ी बात Congress जिसने भाहुबल्यों से हमेशा किनारा किया था वो भी भाहुबल्यों को लुभाने लगी है कलभकसर में एक जुदान हुआ था वो जुटान महा जुटान हो सकता था मगर बाहुवली पोश्टरों तक रह गया है माँ पंचायद हुई थी अनन सिंग को बुलाया गया था कनया को बुलाया गया था पपु यादो को बुलाया गया था मगर कोई नहीं पहुँचा अब ये क्यों नहीं पहुँचे लोग ये तो आने वाले समय में समझ में आएगा मगर फिलाल एक बात तो सपस्ट है कॉंग्रेस कोई भी जीत का फॉर्मूला छोड़ना नहीं चाहती है कॉंग्रेस ये चाहती है कि बिहार में किसी तरह सकती को बढ़ा ले और इस बार 2019 के चुनाओं में मोधी को किसी भी तरह से पठकनी दे दे पर क्या ये अकेले संभव है क्या कॉंग्रेस अपने बलबूते मोधी को पठकनी दे सकती है ये बहुत बहुत सवाल है और इस सवाल के साथ एक समीकरन भी है मुगेर में एक पोस्टर लगा हुआ है मुगेर के पोस्टर में महागडबंदन के घटक दलों के नेताओं की तस्वीरे है मगर इस महागडबंदन के घटक दलों के तस्वीरों के साथ अनंद सिंग की तस्वीर है अनन्द सिंग वही हैं जिन्हें bad element कहा था तेजस्वियादों ने और कहा था कि इनकी महागटबंदन में no entry होगी मगर Congress ने तो ticket तक दे दिया है Congress ने महा पंचायत में बुलाया भी है Congress ने Congress के कद्दावर रेताओं ने इनकी खुसामदीद भी कर दी है और ये नहीं कहा है कि अगर आप आते हैं तो मुंगेर से आपको टिकट भी देंगे अब कॉंग्रेस को मुंगेर में इंट्रेस्ट है कॉंग्रेस को अनन्द सिंग में इंट्रेस्ट है मगर क्या अनन्द सिंग को कॉंग्रेस में इंट्रेस्ट है तो जी हाँ बिल्कुल अनन्द सिंग को कॉंग्रिस में इंट्रेस्ट है अनन्द सिंग कहते है कि कॉंग्रिस एक राष्ट्री पार्टी है और मुंगेर से लड़ेंगे राष्ट्री पार्टी के चिन्न पे लड़ेंगे अब महागटबंधन में क्या उठापटा होती है इससे अनन्द सिंग को फर्क भी नहीं पड़ता है अनन्द सिंग का सुभा भी ऐसा नहीं है कि वो इन सब चीजों में पढ़ेंगे मगर क्या महागटबंधन के अनिदल खास तोर पर मैं बात कर रहा हूं राज़त उसको फर्क पड़ेगा राज़त को फर्क पड़ेगा क्यूंकि राज़त ने मुखर होकर बोल दिया है इसके बाद जब मुगेर में गठबंधन के दल जब कोई पोश्टर लगाते है और उसे अनन्द सिंग दिखते है जब बक्सर में अनंत सिंग की तस्वीर लगाती है कॉंग्रेस तो उससे असर पड़ता है राजद के राजंदर राम प्रवक्ता है उन्होंने कह दिया है कि भले ही कॉंग्रेस तस्वीर लगा ले भले ही कोई तस्वीर लगा ले महागडबनन में मगर महागडबनन में अनंत सिंग और अनंति सिंग जैसे बाहु बयनियों को बैड़ अलिमेंट को हम नहीं आने देंगे हम नहीं चाहेगे कि वो हमारे आए और इसके लिए हमारी प्रतिब्धता है तो क्या मान जैएगी का क्वparagus अनन्ण सिंग को टिकट नहीं देगी ये बहुत-बहुत जद्यू ने मजे लेने शुरू कर दिया है महागाडवन्दन पर भाजपा यानि सम्पूर्ण एंडिये जद्यू सभी मिलकर प्रहार कर रहा है और सबसे बड़ा प्रहार वो जो हो रहा है वो यह हो रहा है कि सीटों का समीकरन बन नहीं पा रहा है इसको लेकर जद्यू भी क्रतंज का स्राय वहीं भाजपा भी कह रहा है कि भाया यह आपस में सिर्फ प्रवक्ता नीरज कुमार वह भी लड़ाई में कूद गया है महागडवन्दन की उनका कहना है कि जब आरजेडी में पहले से ही दागी नेता भरे हुए हैं सहाबूदीन है राजबलव है और कई ऐसे नामचीन लोग है खुद लालू यादों है जो की सजाया अपता है तो फिर जब आप सोच हुए खा चुके हैं तो हज पे जाने से क्या इतराज है अगर आपकी पार्टी में इतने बड़े बड़े दागी नेता है तो अनंच सिंग सहतराज आपको क्यों हो रहा है कहीं ऐसा तो नहीं कि मन में चोर है कहीं ऐसा तो नहीं कि कॉंगरेस को टिकट नहीं देना चाहते हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि कॉंगरेस के टिकटों को काटने के ल सीटों का समिकरन सामने अगर दिख जाएगा तो यह जितने भी घटक दल है यह मुखर होकर बोलेंग नहीं यह चुप हो जाएगा जैसे कि NDA के सारे दल चुप हो गया है अब इनका मुखर होकर बोलना और कोई समिकरन नहीं बन पाना यह कब तक चलता है यह भी देखना ही मिली है अब चुनाओ तक लालोयादों कि जो चानक के बुद्धी है वो जेल में ही रहेगी और कॉंग्रेस जेल जायेगी नहीं अब यह सारे समिकरन प्लेट पर है और इस प्लेट पर बनानी है खिचडी और शेमे तक नहीं पके गी जब जब तक कि सारे इंग्रीडियंट्स एक साथ एक आज पर पक नहीं जाएं। बिहार की इसी सियासत पे, बिहार की इसी सियासी खिचिणी पर हमारी कमेंटरी जारी रहेगी, आप बने रहें न्यूज बिहार पर कबरों का सचला जारी रहेगा।